माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे चैनल Current study पर स्वागत है। दोस्तों, हम बात करेंगे अप्लाइड मैथमेटिक्स थ्री के एक न्यू चैप्टर में प्रथम घात और प्रथम कोटि के अंतर्गत अवकल समीकरण को सॉल्व करना। तो आज की इस वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे कि आपको क्वेश्चन कैसे सॉल्व करना होगा, solution of a differential equation. जब आपको डिफरेंशियल इक्वेशन दिए जाएंगे जिसमें कि आपको प्रथम क्रम प्रथम घात अर्थात differential equation of first order and first degree के अंतर्गत आपको, अ, मतलब यहाँ पर बहुत से रूल हैं, उसके अंतर्गत क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको type number one variable and separable form हम आपको बताएंगे, जिसके माध्यम से आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कुछ एग्जाम्पल के क्वेश्चन इस वीडियो में लेते हैं, आने वाली वीडियो में आपके एक्सरसाइज के भी क्वेश्चन लिए जाएंगे। दोस्तों, पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिख रहा है जो कि एग्जाम्पल्स के तौर पर आपको दिया है और ये दो हज़ार सात में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसका क्या तरीका है, ये आपका जो क्वेश्चन का टाइप है ये वेरिएबल अर्थात चर राशियों के पृथक्करणीय अवकल समीकरण है। इसके आधार पर कैसे बहुत ही सिंपल वे में आपको समझाने वाला हूं, तो वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। दोस्तों, जैसा कि आपको स्क्रीन पर यह क्वेश्चन दिया गया है, जैसा आप देख पा रहे हैं, ई की पावर, ई की power y d y by d x equal to e की power x plus x square. देखिए, मैं क्वेश्चन को आपको यहाँ पर सिस्टमेटिक ढंग से चीज़ों को लिखता हूँ। ये आपका क्वेश्चन नंबर यहाँ पर दोस्तों जो दिया गया, ये आपका क्वेश्चन नंबर वन है और ये आपका क्वेश्चन नंबर टू है। तो पहले हम क्वेश्चन नंबर वन को सॉल्व करते हैं, उसके बाद टू को सॉल्व करेंगे। ओके, तो वन क्वेश्चन की अगर हम बात करें दोस्त, तो यहाँ पर आप देखिए क्वेश्चन नंबर वन ये आपका लिया गया, ठीक है, ये आपका क्वेश्चन नंबर ये आपका वन है, ई की power y d y by d x equal to e की power x plus x square. देखिए दोस्त, इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करें, पहला स्टेप इसमें होता क्या है, जब आपको क्वेश्चन इस प्रकार का ये दिया जाए तो उसमें सबसे पहला स्टेप ये होता है कि जो आपका dy है अर्थात dy की तरफ y के सभी वैल्यू को ले जाना है और इक्वल टू dx अर्थात x जो dx है उधर x की वैल्यू, dy की तरफ y की टोटल वैल्यू को ले आना है और जो dx है उधर पूरी x की वैल्यू होनी चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब जैसे ये क्वेश्चन आपको दिया गया e की power y dy by d x equal to e की पावर x plus x square, तो आप इसमें देखिए ये आपका dy है और ये आपका dx है, ये आपका dy ये dx है। इस साइड में आपका इनटू में e की पावर y है और इधर है आपका e की power x plus x square. हमने क्या कहा, सबसे पहले आपको करना है कि dy और dx को एक साइड दोनों को करना, अर्थात इक्वल में लिखना है। तो देखिए यहाँ पर आपका dy लिखा हुआ है, ठीक है, तो इस dx को आप उधर भेज दीजिए, तभी तो दोनों इक्वल में होंगे। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, dy equal to dx करना है। तो इस हमने dx को जब इधर भेज देंगे तो दोस्त यही सेम वैल्यू आपको यहाँ पर हो जाएगी, इधर भेजने पर ये आपका हो जाएगा e की power y dy equal to e की power x plus x square into d x. ये जो आपका नीचे था इसको हमने इस साइड भेज दिया, मल्टीप्लाई कर दिया dx से, तो ये वैल्यू आपको प्राप्त होगी।
देखिए आप ध्यान दीजिएगा, जब इतना आपको प्राप्त हो जाए, पहला स्टेप देखिए क्वेश्चन पूरा देखिएगा तभी चीज़ें आपको सभी क्वेश्चन में, हर टाइप के क्वेश्चन में सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ। ओके, तो d y equal to d x करना है, यहाँ पर आपका ई की पावर वाई होना चाहिए, ई की पावर वाई का मतलब इधर वाई का फंक्शन होना चाहिए और इधर आपका एक्स का फंक्शन। तो यहाँ पर सेम आप देखेंगे जब आपका इस प्रकार से हो जाए, अर्थात इधर डी वाई है तो वाई का हो गया, इधर डी एक्स है तो एक्स हो गया। अब जब ऐसा हो जाए तो दोनों तरफ आप क्या कर दीजिए, इसका समाकलन कर दिए। ध्यान दीजिए, जब आपके डी वाई डी एक्स हो जाए और वाई का वाई तरफ एक्स का एक्स तरफ हो जाए, उसके बाद जस्ट उसका समाकलन कर दें। जब आप समाकलन करेंगे तो आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर हमने क्या किया, इसका यहाँ पर हमने समाकलन किया, तो यहाँ पर भी समाकलन और इस साइड में दोनों तरफ यहाँ पर इंटीग्रेशन करेंगे। तो जब इंटीग्रेशन करते हैं तो आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर इंटीग्रेशन करेंगे तो ई की पावर वाई का इंटीग्रेशन क्या होगा, ई की पावर वाई का इंटीग्रेशन ई की पावर वाई ही होता है। दोस्त ई के पावर एक्स का अगर इंटीग्रेशन है तो क्या होगा, ई की पावर एक्स होगा। तो इसी तरह यहाँ पर ये डी एक्स के ई की पावर एक्स का एक्स के सापेक्ष कर रहे थे, यहाँ पर अगर आपका ई वाई का आप डी वाई वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो क्या होगा, ई की पावर वाई होगा। ओके, तो सिंपल सा आपका यहाँ पर ई की पावर वाई का समाकलन ई की पावर वाई हुआ और इक्वल टू में ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स ही होगा, और जो आगे आपका एक्स स्क्वायर है इसका हो जाएगा एक्स क्यूब बाई थ्री। चूंकि आपने फार्मूला पढ़ा है एक्स के पावर एन इंटीग्रल एक्स के power n d x equal to x के power n plus one upon n plus one plus क्या पढ़ा है सी। ये आपका फार्मूला होता है दोस्त किसका, यहाँ पर एक्स स्क्वायर का हो गया x cube by three plus c. तो इसका कंप्लीट आपका इस क्वेश्चन का आंसर आया आपका कितना, ये आप देख सकते हैं ई की power y equal to e की power x plus x cube by three plus c. देखिए सेकंड क्वेश्चन में आपको ले चलता हूँ, उसके बाद चीज़ें धीरे धीरे आपको क्लियर होगी। देखिए सेकंड क्वेश्चन आपको ये दिया गया, आप स्क्रीन पर देखिए सेकंड क्वेश्चन आपको दिया गया, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं D y upon d x, ये देखिए d y upon d x equal to e की power x minus y plus x square e की पावर माइनस वाई। ये क्वेश्चन आपको दिया गया, अब इसको आप सॉल्व करेंगे। हमने क्या बताया, सबसे पहला स्टेप आपका क्या है कि डी वाई को ए साइड और डी एक्स को एक साइड, किसी भी साइड लेफ्ट राइट किसी भी साइड करिए, लेकिन दोनों एक दूसरे के पहले इक्वल करना है। जब आप इक्वल करते हैं तो और नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, पहला स्टेप दोनों को इक्वल कीजिए, दूसरा स्टेप जितनी भी y की वैल्यू है उधर dy की तरफ लाइए और जितनी भी x की वैल्यू है वो आप dx की तरफ लाइए। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब दोस्त ये हुआ कि ये आपको क्वेश्चन दिया गया। ओके, अब इसमें आप देख रहे हैं e की पावर x माइनस वाई है और यहाँ पर x square e minus y है, अर्थात इसमें सभी x और y दोनों की वैल्यू मिक्स है जो कि आपको अलग करना है।
यही आपका मेन पॉइंट है, ठीक है। फिर डायरेक्ट आप समाकलन करते हैं, आपका आंसर आ जाता है। तो यहाँ पर इसको आप तोड़ेंगे तो कैसे आप लिख सकते हैं, जैसे कि ये क्वेश्चन है तो इसको आप लिख सकते हैं ई के पावर एक्स इंटू ई के पावर माइनस वाई, इसको आप लिख सकते हैं ई के पावर एक्स इंटू ई के पावर माइनस वाई, और ये तो आपका ऑलरेडी एक्स स्क्वायर प्लस ई के पावर माइनस वाई है। तो यहाँ पर आप इसको तोड़ेंगे ई के पावर एक्स माइनस वाई को, तो आपका ई के पावर एक्स इंटू ई के पावर माइनस वाई होगा, okay, plus x square e की पावर माइनस वाई आपका वैसे ही सेम लिखा रहेगा। अब दोनों में आपको कुछ कॉमन दिख रहा है, ई की पावर माइनस वाई, दोनों में से आप ले लीजिए कॉमन, क्या लेंगे, ई की पावर माइनस वाई को आप बाहर ले लीजिए। ई की पावर माइनस वाई को जैसे ही आप कॉमन लेंगे तो ये आपकी ये जो वैल्यू है ये आपका यहाँ पर मिलेगा। आप देख पा रहे हैं d y by d x e की पावर माइनस वाई ब्रैकेट के अंदर आपको मिलेगा, कॉमन के बाहर जो आपका ई की पावर माइनस वाई आपने कॉमन ले लिया इससे, और आपका बचा ई की power x plus x square इसके जस्ट अंदर। ओके, अब यहाँ पर आपका क्या हुआ, हमने आपसे क्या कहा, सबसे पहले आपको यहाँ पर डी वाई डी एक्स करना है, फिर आपको ये देखना है कि आपको डी वाई जो है डी वाई की तरफ, मतलब जितनी भी वाई की वैल्यू है एक साइड वाई की तरफ, जितनी भी एक्स की वैल्यू है वो एक्स तरफ, तभी आपको समाकलन करना है। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि ये आपका लिखा है क्या डी ई के पावर माइनस वाई, तो आप ई की पावर माइनस वाई को क्या करेंगे, यहाँ पर ध्यान दीजिए मैं थोड़ा और बताता हूँ आपको। ई के पावर माइनस वाई को आप नीचे करिए, ओके, और डी एक्स को आप इधर भेजिए, डी एक्स को आप इधर भेज दीजिए और ये ई के पावर माइनस वाई को इधर भेज दीजिए। जब ई के पावर माइनस वाई नीचे जाएगा, ठीक है, ई के पावर माइनस वाई क्या आप लिखेंगे, यहाँ पर लिखेंगे डी वाई अपान ई के पावर माइनस वाई, ठीक है, ई के power minus y equal to e के power x plus x square into क्या होगा, इंटू में आपका डी एक्स होगा। ये आपको जो डी एक्स है इधर आपका फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो सिंपली जो आपका ई की पावर माइनस वाई नीचे जाएगा, जब वो ऊपर आएगा तो ई की power y into d y होगा, इक्वल टू में आपका यहाँ पर इक्वल टू में आपका ई की power x plus x square into d x होगा। ये जो आपका डी एक्स है ये आपका इधर जाएगा तो इंटू में डी एक्स हो जाएगा और ये वैल्यू प्राप्त होगी। अब तो ये सेम क्वेश्चन आपको ये पहला वाला मिल गया, आप देख सकते हैं सेम जो पहला क्वेश्चन आपका था यही आपका सेम क्वेश्चन था, देखिए यही सेम क्वेश्चन था। अब जस्ट इसका क्या करिए, जब आपका y की तरफ y की वैल्यू आ जाए, जैसा आप यहाँ पर देख पा रहे हैं ये आपका dy है तो इधर dy में y की वैल्यू पूरी आ गई और इधर dx है तो आपने dx की तरफ इसको भेज दिया। अब जस्ट तुरंत इसको समाकलन, जैसे ही dy equal to D x हो और y की वैल्यू सभी dy की तरफ और x की सभी वैल्यू dx की तरफ पहुंच जाए तो उसके जस्ट बाद आप समाकलन कर दीजिए। जैसे ही समाकलन करेंगे तो e की पावर y का e की पावर y इक्वल टू ये आपका e की पावर x का e की पावर x होगा प्लस एक्स स्क्वायर का आपका एक्स क्यूब बाई थ्री होगा और प्लस क्या होगा c। ये आपका कंप्लीट यहाँ से आंसर होगा, ये जो कि आपको आ चुका है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की तरफ हम चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टू आपके स्क्रीन पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये क्वेश्चन नंबर टू है आपको वन प्लस एक्स स्क्वायर D y by d x equal to one plus y square. ये क्वेश्चन आपको दिया गया, इसको आप सॉल्व करें और बताएं इसका आंसर कितना आएगा। तो देखिए दोस्त, इसमें आपको हमने पहला रूल क्या बताया कि आपको ये ध्यान देना है कि d y equal to d x करना है। पहला आप ध्यान दीजिए, आपको सदैव ध्यान रखना है कि d y equal to d x करना है, ठीक है, दोनों आपको इक्वल एक साइड करना है, तो ये आपको पता है। और दूसरा स्टेप हमने क्या बताया, अगर आप d y equal to d x करते हैं तो जितने भी वाई की इसमें अदर वैल्यू है तो उसको dy की तरफ भेजना है और जितनी भी x की वैल्यू है उसको dx की तरफ भेजना है। तो यहाँ पर आप इस क्वेश्चन में देखेंगे इस प्रकार से आपको दिया गया। अब देखिए इधर आपका वन प्लस वाई स्क्वायर है और dy यहाँ पर है, इसमें dx यहाँ पर है, वन प्लस एक्स स्क्वायर यहाँ पर है। तो हमने क्या बताया, दोनों को एक साइड कीजिए। तो सिंपल सा यहाँ पर देखिए ये क्वेश्चन आपको वही चीज़ यहाँ पर मेंशन किया गया, उसको लिखा गया। तो हम क्या करते हैं कि dy है तो dy के नीचे जस्ट हम वन प्लस वाई स्क्वायर के भेजेंगे तो dy upon one plus y square होगा। हमने क्या कहा आपसे कि जो y है उधर y की सभी वैल्यू भेजिए, जो dx है dx किधर आ जाएगा, dx को ऊपर ऊपर भेज देंगे तो ऊपर आपका dx हो जाएगा, ठीक है। तो मतलब ये कुल मिलाकर आपका क्या हो जाएगा, ये dy upon one plus y square equal to d x upon one plus x square, ये चीज़ आपको प्राप्त होगा, ठीक है। तो सिंपल सा ये आपने समझना कि dx को आपने इधर भेज दिया और dx को जब भेजा तो dx का मतलब x की जो वैल्यू है वो dx की तरफ जाएगी, तो dx upon one plus x square हो गया। यहाँ पर आपका dy था तो dy की तरफ y की वैल्यू जाएगी तो dy upon one plus y square. ये वैल्यू जैसे ही आपको प्राप्त होती है, अब आपको क्या करना है, दोनों तरफ आपको समाकलन कर देना है। जब आपका y dy के साथ y की सभी वैल्यू आ जाए और dx के साथ x की सभी वैल्यू आ जाए तो तुरंत उसका कर दीजिए आप क्या, समाकलन। जैसे ही आप इसका समाकलन करेंगे, देखिए यहाँ पर मेंशन किया गया, जब इसका आप समाकलन करेंगे तो आपको पता है कि one upon one upon one plus y square का अगर आप समाकलन करते हैं तो होता है टेन इनवर्स वाई। चूंकि हमने पढ़ा है दोस्त कि टेन इनवर्स एक्स मतलब एक मिनट यहाँ पर पढ़ा है आपने d x upon one plus x square equal to tan inverse x plus c. या फिर आप जब वहाँ पर पढ़ते हैं, अगर आप पढ़ेंगे d x upon a square plus x square equal to one upon a tan inverse x by a और प्लस में क्या आगे सी। तो ये फार्मूला होता है, वही फार्मूला यहाँ मेंशन किया गया कि integration d y upon one plus y square आपका हो जाएगा टेन इनवर्स वाई और इक्वल टू में आपका है यहाँ पर integration d x upon one plus x square, ये आपका हो जाएगा टेन इनवर्स एक्स और प्लस में क्या हो जाएगा, प्लस आपका सी। चूंकि आप कर क्या रहे हैं, आप कर रहे हैं समाकलन, ना कि अवकलन। समाकलन में प्लस सी आपको कांस्टेंट के रूप में मेंशन करना होता है। चलिए, जब इतनी आपको वैल्यू यहाँ पर प्राप्त हो जाएगी, अब यहाँ पर आप टेन इनवर्स वाई है, टेन इनवर्स एक्स है, इस टेन इनवर्स एक्स को इधर आप भेज दीजिए तो आपका हो जाएगा tan inverse y minus tan inverse x equal to आपका हो जाएगा सी। अब आपको पता है दोस्तों, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं tan inverse y minus tan inverse x को क्या लिख सकते हैं, tan inverse मतलब tan inverse A minus tan tan inverse आपने क्या पढ़े, टेन ए माइनस बी का आपने फार्मूला पढ़ा है, क्या पढ़ा है आपने, tan A minus tan B upon one plus tan A into B. Okay, तो वही चीज़ यहाँ पर है, आपका टेन इनवर्स हो गया, टेन इनवर्स हो गया। अब आपका यहाँ पर y और x है तो y माइनस एक्स हो गया, नीचे आपका वन प्लस एक्स वाई हो गया, इक्वल टू क्या है, कांस्टेंट, तो हमने कांस्टेंट c लिख दिया। इसके जस्ट बाद आप लिख सकते हैं इस टेन इनवर्स को, इस टेन इनवर्स को उधर आप भेज देंगे तो आपका हो जाएगा टेन सी, क्या हो जाएगा, टेन सी। तो y upon x upon y minus x upon one plus x y equal to tan C equal to alpha. आपने इसको मान लिया, अर्थात ये टेन अल्फा, इसको टेन सी को हमने अल्फा मान लिया, ऐसा थोड़ा और सॉल्व करने के लिए। तो सिंपल सा आपका हो जाएगा क्या, यहाँ पर y माइनस एक्स तो आपका रहेगा ही, नीचे वाले को आप इस साइड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका y minus x, y minus x equal to alpha one plus x y, यहाँ पर आंसर हो जाएगा y minus x equal to alpha one plus x y. Okay, ये आपका कंप्लीट आंसर हुआ, ठीक है। इसमें कोई आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए, y को y की साइड में, x को x साइड में, इसके जस्ट बाद समाकलन करें, आंसर आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आप देख पा रहे हैं स्क्रीन पर। हमने आपको तरीका क्या बता दिया है उसको आप समझ चुके हैं। D y equal to D x करना है और डी वाई की तरफ y की सभी वैल्यू को और डी एक्स की तरफ x की सभी वैल्यू को आपको भेजना है। तो आपकी स्क्रीन पर अगला question, d y upon d x equal to one plus x plus y plus x y. जब इस प्रकार से आपको क्वेश्चन दिया गया तो आपका दिमाग नहीं काम कर रहा है कि यहाँ पर एक्स और वाई सब मिक्स है, कैसे करें। तो इसमें कुछ सॉल्व करिए, कॉमन लीजिए, मल्टीप्लाई कीजिए, डिवाइड कीजिए, कुछ कीजिए, लेकिन कॉमन आपको या कुछ डिफरेंट उससे मिलेगा। क्वेश्चन बना है तो मतलब सॉल्व होगा, ये फिक्स है। तो आपको d y upon equal to ये इतना दिया गया, तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, ये वन प्लस एक्स है, यहाँ पर आपका वाई प्लस एक्स वाई है, तो इसमें से आप कॉमन क्या लिख सकते हैं, वाई। तो यहाँ आपका वन प्लस एक्स हुआ इंटू ये आपका, इसमें से आप y कॉमन लेंगे तो वन प्लस एक्स होगा। ओके, अब दोनों में क्या कॉमन है, दोनों में आपका वन प्लस एक्स है और इसमें आपका वन और ये y, तो वन प्लस वाई इतना आपका इससे सॉल्व करने पर आएगा। तो आप देख पाएंगे one plus x into one plus y, one plus x y इसमें से कॉमन लेंगे तो y कॉमन होगा, अंदर बचेगा वन प्लस एक्स, तो दोनों में वन प्लस एक्स तो आपका यहाँ हो गया और into one plus y common ले लीजिए, इसमें कोई बड़ी बात हमने नहीं लिख दी है, ठीक है। तो यहाँ पर इसको मेंशन कर देखिए, अच्छा इधर भी आपको थोड़ा दिखाया गया है, चलिए देख ही लीजिए। ये आपका लिखा गया, इसमें वन प्लस एक्स आपने लिखा, इसमें से y कॉमन लेंगे तो आप y वन प्लस एक्स हो जाएगा, y कॉमन ले लेंगे तो y into one plus x हो जाएगा। अब दोनों में आपका one plus x one plus x common हो जाएगा, तो क्या बचेगा, one plus x one plus x common हो जाएगा, तो यहाँ वन यहाँ वाई, तो आपका वन प्लस वाई, तो d y upon d x equal to one plus x into one plus y आपका आ गया। अब हमने आपको क्या बताया, जब आपका इस प्रकार से थोड़ा सॉल्व होने लगे तो उसके बाद आपको क्या करना है, d y equal to d x, D y equal to d x, और डी वाई की तरफ सभी वाई की वैल्यू, डी एक्स की तरफ सभी एक्स की वैल्यू। तो सिंपल आप देखिए यहाँ पर लिखा है दोस्तों वन प्लस एक्स, तो इसको किधर भेजेंगे, इसको इधर ही रखिए, और यहाँ पर लिखा है वन प्लस वाई, तो इसको नीचे इसके भेज दीजिए, और डी एक्स को इधर आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, चूंकि एक दूसरे के क्या होनी चाहिए इक्वल। तो सिंपली ये डी एक्स आपका यहाँ आ जाएगा और वन प्लस वाई इसकी नीचे चला जाएगा। तो सिंपली यहाँ पर आपका वन प्लस वाई जब नीचे जाएगा तो आपका हो जाएगा d y upon one plus y equal to, ये जो डी एक्स है ये ऊपर जाएगा तो हो जाएगा one plus x into d x. तो आपको ये जो वैल्यू इसको सॉल्व करेंगे तो मतलब डी वाई की अपान में नीचे जाना है वाई की वैल्यू को और एक्स को एक्स की तरफ जाना है। चलिए जब इतना आपका हो जाता है तो आप क्या करेंगे, इसका जस्ट समाकलन, तुरंत आप करेंगे इसका समाकलन, चूंकि एक्स का एक्स की तरफ y का y की तरफ जा चुका है। तो देखिए यहाँ पर इसका समाकलन करेंगे तो क्या होगा, d y upon one plus y का क्या हो जाएगा दोस्त, इसका हो जाएगा आपका लॉग वन प्लस वाई, क्या हो जाएगा log one plus y equal to one का आपका x हो जाएगा प्लस x का आपका हो जाएगा x square by two plus c आपका आंसर हो जाएगा। आप यहाँ देख भी पाएंगे, यहाँ पर हमने लिखा इंटीग्रेशन आपने वन प्लस वाई का, तो ये हो जाएगा लॉग वन प्लस वाई, और यहाँ पर वन प्लस एक्स है, इसका आप करेंगे तो वन का आपका क्या हो जाएगा, वन का आपका समाकलन x हो जाएगा, x का आपका एक्स स्क्वायर बाई टू हो जाएगा प्लस सी हो जाएगा। तो इस प्रकार ये आपका कंप्लीट आंसर आ गया। ये क्या हो गया, आंसर आ गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन सभी इंपॉर्टेंट है, समझते चलिए इसका मतलब क्या होता है, बस यही आपको मेन पॉइंट है समझना, ठीक है। दिया है दोस्तों one plus x into one minus y d y upon d x. अगर आप वीडियो देखते हैं तो आप थोड़ा ईमानदारी के साथ आप भी क्वेश्चन लगाइए, ठीक है। वीडियो देखने का मैं, मेरा मतलब क्वेश्चन को बताने का मेन पर्पज या आप कह सकते हैं मेन मुद्दा या उद्देश्य यही है दोस्त कि आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए और आप नंबर आप क्वेश्चन आप ज़्यादा से लगाकर चीज़ों को सीख पाएँ, ठीक है। मेन पॉइंट यही है। अगर मैं समझा रहा हूँ दो क्वेश्चन तो कम से कम पांच क्वेश्चन आप लगाने की क्षमता आप में हो जानी चाहिए, इसलिए आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत है, आप अभ्यास करें, क्वेश्चन नंबर आप ज़्यादा लगाएं। चलिए आपको दिया गया one plus x into one minus y d y d x plus x y equal zero, ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। इसमें आपको हमने क्या बताया कि सबसे पहले आपको ये ध्यान देना है कि आपको d y equal to d x करना है। तो उसके लिए आप यहाँ पर अब इस क्वेश्चन में आप यहाँ पर d y equal to d x नहीं कर सकते, कर भी सकते, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप इसको कर दीजिए और डायरेक्ट मल्टीप्लाई, उसमें कोई दिक्कत नहीं। अब पहले स्टेप इसमें क्या करेंगे आप फॉलो, सबसे पहले आप स्टेप करेंगे ये आपको जो एक्स वाई ये प्लस एक्स वाई है इसको इस साइड जीरो की तरफ भेजिए, तो ये प्लस एक्स वाई है इधर आपका जाएगा तो आपका माइनस एक्स वाई हो जाएगा। ओके, यही चीज़ आपको सेम वैल्यू यहाँ पर लिखी गई और ये आपका माइनस एक्स वाई उधर प्लस एक्स वाई इधर जाएगा तो माइनस एक्स वाई हो जाएगा।
जब ये वैल्यू आपको यहाँ पर प्राप्त होगी तो हमने क्या बताया कि d y equal to d x करते हैं तो y डी वाई की तरफ y की टोटल वैल्यू और डी एक्स की तरफ डी एक्स की टोटल वैल्यू। तो सिंपली यहाँ पर आपका वन माइनस वाई था। देखिए सबसे पहले आप डी वाई को पकड़ लीजिए, ये डी वाई है, इसके साथ वन माइनस वाई हो गया और कुछ वाई है, हाँ ये वाई है, तो इसको भी आप नीचे लाइए, इसको भी आप नीचे लाइए, तो one minus y upon y into d y आपका आ जाएगा। अब आप डी एक्स जो है उसको उधर भेज दीजिए, डी एक्स भेजेंगे तो आपका यहाँ पर डी एक्स हो गया और डी एक्स के साथ में क्या होगा, एक्स की सभी वैल्यू, एक्स का यहाँ पर ओनली माइनस एक्स बचेगा चूंकि एक वाई तो आपका चला जाएगा, तो यहाँ पर आपका क्या बचा माइनस एक्स और अपान में आपका आ जाएगा वन प्लस एक्स, चूंकि एक्स की यहाँ पर जितनी वैल्यू होगी ये डी एक्स की तरफ आपकी आ जाएगी। किधर, डी एक्स की तरफ। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो आपको वैल्यू है ये आपकी वाई की वैल्यू हो गई और ये आपकी एक्स की वैल्यू हो गई। इसको थोड़ा और आप सिंप्लीफाई करेंगे तो ये आप इसको लिख सकते हैं one upon y minus y upon y into क्या होगा डी वाई। ओके, यहाँ पर आप इसको लिख सकते हैं माइनस, यहाँ पर क्या सकते हैं x upon one plus x लिखा हुआ है तो इसको और भी आ, या एक ऐड करते हैं। देखिए क्या करते हैं, सिंपल समझते हैं, वही चीज़ हम बता रहे हैं कि वन एक ऐड करना होता है। यहाँ पर जब आप इस प्रकार से आ जाए तो यहाँ पर आप एक ऐड सकते हैं एक्स प्लस वन और एक्स एक प्लस कर दीजिए, एक माइनस कर दीजिए, नीचे आपका वन प्लस एक्स हो गया, एक कैंसिल हो जाएगा, अर्थात one minus one plus x आपका बचेगा। तो चलिए समझ ही लेते हैं, ठीक है। देखिए ये जो आपका था यहाँ पर ये y जो था, इस y से जब हम डिवाइड करेंगे तो one upon y minus y upon y into d y लिखेंगे और यहाँ पर आपका वन प्लस एक्स है और ऊपर x है, तो यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए x में आप एक जोड़ दीजिए और एक घटा दीजिए और नीचे आपका हो जाएगा one plus x, one plus x, ठीक है। तो आपका हो जाएगा one plus x minus one upon one plus x. Simply आपका one plus x one plus x cancel हो जाएगा तो आपका वन बचेगा, फिर आपका माइनस नीचे आपका वन प्लस एक्स, तो इस प्रकार आपको मिलेगा one minus one upon one plus x. Okay, तो ये चीज़ आपको यहाँ से ये चीज़ आपको प्राप्त होगा। जब इतना आपको वैल्यू प्राप्त होगा तो हमने क्या बताया, डी वाई और डी एक्स, वाई की जितनी वैल्यू है वाई की तरफ, एक्स की जितनी वैल्यू है एक्स की तरफ, जो कि आपको यहाँ पर मेंशन है। सिंपली इसका क्या कर देंगे हम समाकलन, इसका आप क्या कर देंगे आप समाकलन कर दीजिए। जब इसके इस साइड में और इस साइड में समाकलन करेंगे तो आप क्या लिखेंगे इसको आप देख सकते हैं। यहाँ पर आप पहले पॉइंट में आप देखिए, यहाँ पर आप लिखेंगे, देखिए यहाँ पर आप समाकलन करेंगे तो लिखेंगे integration one upon y into d y, फिर आपका वन है तो हमने लिख दिया, सभी को हमने अलग अलग लिख दिया है दोस्त, वन मिनट, यहाँ पर हमने सभी को अलग अलग लिख दिया है। फिर आपका माइनस डी इंटीग्रेशन यहाँ पर आपका डी वाई इक्वल टू करेंगे, ये आपका है यहाँ पर माइनस, ये आपका माइनस है तो हमने माइनस लगाया। अब इंटीग्रेशन यहाँ पर हमने वन में कर दिया, वन में किया तो इंटीग्रेशन डी एक्स लिखा माइनस, फिर आपका one, one upon one plus x है उसमें integration one upon one plus x into d x. कुल मिलाकर जो आपको वैल्यू प्राप्त हुई इसमें दोनों तरफ आपको इंटीग्रेशन इसका करना है। बस ध्यान रहे कि डी वाई और डी एक्स की तरफ डी वाई की तरफ वाई की टोटल वैल्यू होनी चाहिए, डी एक्स की तरफ एक्स की टोटल वैल्यू चाहिए, इधर उधर एक भी नहीं होने चाहिए। सिंपल समाकलन करेंगे तो वन अपान वाई का आपका हो जाएगा लॉग वाई और यहाँ पर जो वन है उसका हो जाएगा वाई, ठीक है। माइनस तो था, माइनस तो रहेगा, माइनस वाई, मतलब जैसे आप वन डी एक्स करते हैं तो उसकी समाकलन क्या होता है, एक्स होता है, एक्स प्लस सी। उसी तरह आपका इंटीग्रेशन वन डी वाई है तो इसका समाकलन क्या होगा, वाई होगा, चूंकि वाई के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो सिंपली यहाँ पर इसीलिए लॉग वाई और इसका आपका वाई हो गया। इक्वल टू में देखेंगे तो ये आपका इंटीग्रेशन डी एक्स दिया है तो इसका आपका इंटीग्रेशन क्या होगा, एक्स होगा, minus one upon one plus x है इसका होगा लॉग वन प्लस एक्स, क्या होगा लॉग वन प्लस एक्स और प्लस आपका हो जाएगा सी, अर्थात यहाँ पर से समाकलन आपका खत्म हो गया तो आपका यहाँ से आ गया। अब सिंपली आप इसको लिख सकते हैं और सिंप्लीफाई कर सकते हैं, ये लॉग वाई है माइनस वाई है तो लॉग वाई और ये आपका इस साइड का है जितना इसको उधर भेज दीजिए जिससे ये सभी क्या हो जाए, प्लस हो जाए। तो सिंपली आप देखिए आपका लॉग वाई है तो हमने लॉग वाई यहाँ पर मेंशन किया, ये आपका माइनस एक्स था उसको हम भेजेंगे उधर तो आपका प्लस एक्स हो जाएगा, और यहाँ पर यहाँ पर आपका ये लॉग वन प्लस एक्स है तो हम इसको लिख देंगे minus log one plus x, ये माइनस माइनस तो प्लस होगा लेकिन उधर जाएगा तो फिर से आपका माइनस हो जाएगा, minus log one plus x equal to कितना यहाँ पर सी होगा, इक्वल टू कितना होगा यहाँ पर सी। और साथ में दोस्त यहाँ पर आप माइनस भी है, माइनस भी आगे यहाँ पर लिखा जाएगा, यहाँ पर लिखा नहीं गया लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए minus y equal to c होगा। ओके, माइनस यहाँ पर नहीं मेंशन है तो यहाँ पर लिख लीजिएगा। तो यहाँ पर आपका लॉग वाई और ये आपका log one plus x log m minus n बन रहा है, लॉग एम माइनस एन, तो इसको आप लिख सकते हैं लॉग एम माइनस एन को log y upon one plus s, log m minus n होता लॉग एम अपान एन, तो log y upon one plus x, तो इसीलिए यहाँ पर इसकी लॉग और लॉग का आपका हो जाएगा log one y upon one plus x, और जो यहाँ पर आपका एक्स है और साथ में ये जो माइनस था यहाँ पर आप लिखेंगे तो आपका हो जाएगा एक्स माइनस वाई और सी तो था ही इक्वल टू आपका सी। तो कंप्लीट आंसर आपका यहाँ पर आएगा, आप यहाँ पर देख पाएंगे x minus y equal plus log y upon y one plus x equal to c, ये आपका कंप्लीट आंसर होगा। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, इसको आप देखिए और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है आप सभी के लिए, तो इसको आप देखिएगा। वन माइनस ई की power x one plus tan square y d y upon d x plus e की पावर ई के पावर नहीं three e into three e x upon cot y equal to zero, ये क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर दिया गया। तो सबसे पहला स्टेप इसमें क्या करेंगे कि जो आपको ये चीज़ यहाँ पर मेंशन किया गया, ये आप जो देख रहे हैं, ये जो आप देख रहे हैं, इसको एक साइड कीजिए, ठीक है। मतलब डी वाई डी एक्स के साथ जो यहाँ पर ऐड रहता है साथ में, उसको आप तुरंत पहले उस मतलब राइट हैंड या लेफ्ट हैंड रूट में ले जाइए, ठीक है, दूसरे पक्ष में आपको ले जाना होता है। तो सिंपली यहाँ पर आप क्या करेंगे, ये आपको जो क्वेश्चन दिया है वही को यहाँ पर उतार लिया गया है। तो पहला स्टेप इसमें ये करेंगे तो आपका ये जो इतनी है उसको ऐसे ही लिख देंगे, ये जो आपका वैल्यू है इसको आप इस साइड में भेज दीजिए, अर्थात राइट की तरफ भेज देंगे, दाएं की तरफ। जब इसको पूरे को आप इधर भेजेंगे, चूंकि ये प्लस में था इधर जाएगा आपका माइनस, इसलिए आपका माइनस ई के power three x upon cot y हुआ।
अब यहाँ पर आपको पता है दोस्त, यहाँ पर आपको पता था कि one plus tan square y equal to क्या होता है, सेक स्क्वायर वाई, इसीलिए हमने यहाँ पर डायरेक्टली इस चीज़ को लिख दिया। One plus tan square equal to क्या होता है, सेक स्क्वायर वाई। ये चीज़ ऑलरेडी आप सभी ने पढ़ चुके हैं, ये बहुत ही सिंपल फार्मूला है। चलिए यहाँ पर आपका दोस्त ये हो जाएगा, इतनी आपको ये वैल्यू मिल जाएगी। इसके जस्ट बाद आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस चीज़ों को समझते चलिएगा। यहाँ पर आप लिख सकते हैं सेक स्क्वायर वाई और ये है आपका d y by d x. तो आप कहाँ क्या क्या वैल्यू लेंगे, डी वाई के साथ वाई वाई की वैल्यू को चुनना है। तो सिंपली आप यहाँ पर देख रहे हैं सेक स्क्वायर वाई, ये क्या है, sec square y into d y, तो हम लिखेंगे sec square y d y. ये टेन वाई कहाँ से आया, तो दोस्त यहाँ पर लिखा है कॉट वाई, क्या लिखा हुआ है, कॉट वाई। तो इधर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पर आपका मल्टीप्लिकेशन में आएगा कॉट वाई, और हमने नीचे जब लिखेंगे तो कॉट वाई का उल्टा क्या होता है, टेन, या टेन का उल्टा क्या होता है, कॉट। तो कॉट की जगह हम लिख सकते हैं टेन, अर्थात दोस्त ये आपका कॉट वाई है। इधर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो ऊपर आपका इंटू कॉट वाई होगा, लेकिन हम लिखने चाहते हैं टेन में, तो टेन में लिखेंगे तो जस्ट इसका उल्टा होगा, तो वन अपान टेन वाई हो जाएगा। तो इन प्रकार आपको sec square y upon tan y into d y equal to e के power minus x upon one minus three x, one minus e x into d x आपको यहाँ पर से प्राप्त हुआ। इसके जस्ट बाद आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इस चीज़ को ध्यान दीजिए। अब यहाँ पर आप यहाँ पर क्या कर सकते हैं दोस्त, ये चीज़ आपको वैल्यू मिल गई, अर्थात y की y की तरफ, x की x की तरफ आपको वैल्यू मिल चुकी है। अब इसका जस्ट हम तुरंत कर देंगे समाकलन, अर्थात यहाँ पर आप इसका समाकलन करेंगे तो आप इसमें इसी में इंटीग्रेशन का चिन्ह लगाएंगे, तो सिंपली यहाँ पर आपको हो जाएगा क्या, sec square integration sec square y upon tan y d y equal to three minus e की power x upon one minus e x into d x. ये आपका यहाँ पर समाकलन करेंगे तो आपको पता है यहाँ पर sec square y upon tan y का कैसे समाकलन करेंगे। तो पहले टेन वाई को आप मान लीजिए टी, चूंकि ऐसे ही आपका सॉल्व होगा। टेन वाई को आप मान लीजिए टी और टेन वाई का आप डिफ्रेंशिएशन करते हैं वाई के रिस्पेक्ट में, तो होगा क्या यहाँ पर sec square y d y equal to क्या, डी टी। ओके, ये आपका होगा, हमने टेन वाई को टी माना। उसके जस्ट बाद आप sec square d, d y की जगह पर क्या लिख सकते हैं, ऊपर आपका डी टी हो जाएगा और नीचे आपका टी हो जाएगा, ऊपर डी टी नीचे टी, और इसका आप integration d t upon t का समाकलन करेंगे तो दोस्त क्या होगा, लॉग टी होगा। क्या होगा, log t. One upon t का क्या होता है, लॉग टी। तो इस प्रकार से लॉग टी आएगा और लॉग टी, टी के वैल्यू आपने किसके माना था, टेन वाई, इसलिए आपका हो गया लॉग टेन वाई। आशा करते हैं ये चीज़ आपको आ रहा होगा कि कैसे इसका समाकलन करना है। अब आप ही बताइए कैसे समाकलन करेंगे भाई, इसको आप टी मान लीजिए टेन वाई को और इसका डिफ्रेंसिएशन कीजिए, डिफ्रेंसिएशन करिए तो आपका हो जाएगा sec square y d y equal to आपका हो जाएगा डी टी।
और उसकी जगह आप रख दें dt और टेन वाई की जगह पर t रखेंगे तो आपका simply d t upon t होगा और इसका समाकलन कहें तो इसका समाकलन होता है लॉग टी और लॉग टी में आपका टी जो है वो आपका टेन वाई को माना था, इसलिए हमने लिख दिया लॉग टेन वाई। ओके, इधर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, इधर आपका थ्री लॉग ई के पावर वन माइनस ई के पावर एक्स प्लस सी, यहाँ पर भी आपको इसको आप मान लीजिए वन माइनस ई के पावर एक्स को आप टी मान लीजिए या टी वन मान लीजिए, इसका करेंगे तो ई के पावर माइनस एक्स ई के पावर माइनस ई के power x d x equal to d t होगा। ओके, इतना आपका आएगा। तो इसकी जगह पर आप ऊपर रख सकते हैं डी टी और नीचे आपका टी, यहाँ पर भी आपका integration d t upon t या आप डी टी वन मान लीजिए, d t one upon t one आपका यहाँ पर कितना आ जाएगा, इसका लॉग टी वन, और लॉग टी वन का मतलब यहाँ पर लॉग रहेगा और टी वन का मतलब आपने इसको माना था, तो three log one minus e के पावर एक्स प्लस सी ये आपका आएगा। इसी के साथ आप आगे लिख सकते हैं लॉग टेन वाई, इस वैल्यू को आप पूरा उधर भेज दीजिए, तो यहाँ पर भेजेंगे तो ये आपका minus three log one minus e के पावर एक्स हो जाएगा, इक्वल टू आपका क्या है, यहाँ पर इस साइड में, इस इक्वल के साइड में सी भी है तो आपका इक्वल सी हो जाएगा। अब यहाँ पर आप जब इस प्रकार का क्वेश्चन हो, दोनों लॉग के फॉर्म में आ जाए तो इक्वल के फॉर्म में आप लॉग के आप मान सकते हैं। सिंपली आप लॉग के मान लेंगे, जैसे ही लॉग के आप मांगते हैं तो यहाँ पर लॉग के मानने पर यह हो जाएगा लैग टेन वाई माइनस यहाँ पर आपका जो थ्री है ये आपका पावर में हो जाएगा, तो यहाँ पर आपका थ्री आ जाएगा। मेरे दोस्त आपने फार्मूला पढ़ा है एम के पावर एन आपका क्या होता है, एन लॉग एम, यही होता है एन लॉग एम, तो वही चीज़ यहाँ पर ये पावर में जा रहा है, ठीक है। अर्थात लॉग एम के पावर एन का फार्मूला क्या होता है, एन लॉग एम, यही तो होता है, ठीक है। तो सिंपल सा यहाँ पर आपका क्या हुआ, जो आपका इन टू में था वो आपका पावर में जाएगा, तो यहाँ पावर थ्री हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपका लॉग वन माइनस ई के पावर एक्स के power three equal to log के ये आपका आएगा। आगे और सॉल्व करेंगे तो लॉग यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉग ये और ये लॉग एम माइनस एन होता है, लॉग एम माइनस एन होता है लॉग एम अपान एन, अर्थात हो जाएगा आपका log tan y upon one minus e के पावर एक्स का होल क्यूब। ये चीज़ आपको प्राप्त होगा किधर, इस साइड में, इक्वल टू आपको लॉग के इक्वल टू क्या होगा, लॉग के, ये आपको प्राप्त होगा। लॉग लॉग आपका कैंसिल हो जाएगा और आंसर आपका कंप्लीट जो आएगा आप देख सकते हैं tan y upon one minus e के पावर एक्स का whole cube equal to के, ये आपका कंप्लीट आंसर। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे की अपडेट आगे की वीडियो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।